हलो स्टूडेंट्स कैसे आप सब हमने किया था अपनी लास्ट वीडियो में लेसन 13 मैंगेट्स आज हम करेंगे इसका थर्ड पार्ट प्रोपर्टीज ओफ बार मैंगेट की बार मैंगेट की प्रोपर्टीज क्या होती हैं हमने कुछ प्रोपर्टीज जो बार मैंगेट की लिस्ट दी है उनकी नीचे इसको वन बाई वन देखते हैं फर्स वन इस अट्रैक्टिव प्रोपर्टी अट्रैक्टिव का मतलब होता है आकर्शीत कि मैंगेट की क्या है ये मैंगेट कापेबल होता है जो छोटे-छोटे आरण की पीज को एट्रैक्ट करने की थिक है वह इट्रैक्ट कर सकता है जैसे स्टील को आयरन वगएरे को थिक है अब हमने जैसे एक activity की थी कि हमने एक thread लिया थी कि उस पे magnet को बांद के बांद दिया तो वो क्या कर रहा था कि हमेशा वो point कर रहा था North-South direction में करें तो इसमें भी वही चीज़ बताया है third is magnet has two magnetic poles कि जो magnet है उसके कितने poles होते हैं दो होते हैं कौन-कौन से ठीक है even if we break a magnet each of its two pieces still has two magnetic poles अगर मानिजे कि हम किसी एक magnet के दो टुकडे कर देते हैं ठीक है दो टुकडे कर दिये हैं फिर जो वो दो टुकडे बने हैं उनके भी अपने क्या हैं दो magnetic poles होंगे हर magnet के like poles of two magnets repel each other जो like poles है दो magnet के ठीक है जो दोनो magnets के like poles है वो तेक दुसरे को repel करेंगे ठीक है वाइल दियर unlike poles attract each other जबकि उनकी जो unlike जो एक जासे poles नहीं होते वो एक दुसरे को क्या करेंगे attract करेंगे ठीक है अपनी तरफ खींचेंगे next है हमारे पास earth as a magnet we can understand the directional property of a bar magnet by realizing that the earth also behaves like a hug magnet अब हमने क्या कहा कि हमने उपर ये directional property read की थी ठीक है तो वही चीज इनो नहीं कहिए है भी कि जो earth है वो भी behave करते है एक magnet की तरह है like any other magnet we can think of the earth also as a magnet और बाकी magnet की तरह है हम भी सोच सकते है अर्थ हो एक magnet की तरह है having two poles जिसके दो pole होंगे जैसे magnet में two poles होते है न नोर्थ पोल साउथ पोल ऐसे ही क्या है कि जो यह हमारा यह diagram दिया गया है जैसे इसमें earth को दिखाए गया उसका भी एक north pole and एक south pole होगा the magnetic poles of the earth do not coincide with its geographical poles जो इसकी poles है magnetic poles है अर्थ के वो coincide नहीं करें coincide होता है एक दूसरे के साथ ठीक है with its geographical poles the pole near the geographic north pole of the earth is regarded as the जो pole geographical north pole के पास में है जो उसके पास में उसको क्या रिगार्ड किया जाता है उसे हम south magnetic poles of the earth magnet likewise the pole near the geographic south pole is regarded और इसी तरह जो pole geographic south pole के नियर हो उसको रिगार्ड किया जाएगा north magnetic pole of the earth magnet next है making a magnet कि हम magnet को कैसे बना सकते है magnets can be made in variety of ways some of these methods are given below magnets को हम कहीं तरीकों से बना सकते हैं इन में से कुछ method दिये गए है first one is we can make a magnet by freely suspending an iron road हम magnet को बना सकते हैं अगर हम क्या करते हैं उसको freely अराम से उसको क्या करते हैं अरे इन आइरन रोड इन नोर्थ-साउथ डिरेक्शन एंड जेंटली हैं इसको जैसे हमने सब्सक्राइब कर देखें इसको जैसे चोट कर रहा है कि यह इन इसको बार मेगनेट को मूब करें कहां पर मूबक करें का Neo the length of an iron road do जैसे थिखा है तरो पर इसको हमेरे पास क्या है बार मेगनिट है इसे हम क्या कर रहे है उसके उपर उसके अलांग मूब कर रहे हैं ठीक है a large number of times always in the same sense और जैसे इस तरह से कर रहा है मालनों की ये इसके उपर move कर रहा है तो same method होना चाहिए same sense होनी चाहिए और उसको बहुत time हमें ऐसा करना पड़ेगा अब जब हम ऐसा करने लग जाते हैं तो क्या होगा कि जो हमारी iron की road है वो भी क्या है ऐसा magnet वर करना शुरू कर देगी next third point है हमारा when we place an iron road जब हम iron road को रखते हैं और a steel needle, steel needle near a bar magnet for some time the road needle is observed to acquire some magnetism देखो अभी नोंने क्या कहा कि अगर हम iron road और steel की needle को ठीक है iron road या कोई भी steel की needle जैसे नोंने दिखाया उसको लिया है ठीक है मालो यह लियार इसके पास मैं किसी bar magnet को रख देती हूँ ठीक है तो जो चाहे road लिया आपनी चाहे वो जो भी needle लिया है वो क्या observe करता है उसमें भी क्या है कुछ ना कुछ यह जो जैसे bar magnet की property थी वो कुछ ना कुछ क्या है इसमें भी आ जाएगी तो आपको क्या लगता है कि जो इस तरह से magnet बना रहे हैं वो permanent होगा या temporary होगा होगा तो वो temporary ही because वो small interval of time के लिए ही अपनी magnetism की property को show करेगा पर्मनेंट नहीं होगा now activity 6 making and unmaking का magnet अब इस activity में हमें बताना कहां पर magnet बना और नहीं बना 3 case दिये गए है so first one is take a large iron nail एक बड़ा हमने iron nail लिया है use it for picking up some paper clips made of steel और इस iron nail का use करना है हमने कुछ paper clips जो steel से बने हैं उनको उठाने के लिए तो observe what happens and record your findings तो क्या हुआ आपने ये बताना है देखो first case में क्या होगा अब हम यहां पर पेपर clip ले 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 हैं जो steel से बने है और उसको ठीक है उसको हम उठा रहे हैं pick कर रहें किसकी iron nail की help से तो इस case में वो क्या करेगा वो magnetic property को तो show नहीं करेगा because iron nail है कोई magnet तो है नहीं है यहां पर ठीक है तो now use one end of a bar magnet to strike the nail से 25 times in the same direction अब इन्होंने क्या कहा कि बार magnet को ठीक है पहले में तो iron nail का था अब इन्होंने क्या कहा कि अगर हम बार magnet के एक end को iron इसे strike कर दे 25 times same direction में तो क्या होगा हां यहां पर यह कुछ रोड के ओपर क्या कर दे अगर हम मूव करते तो उस मतलब काफी नंबर लंबे टाइम तक हमें प्रोसाइसर करना पड़ेगा तो तब क्या है कि वह magnetism की प्रोपर्टी को शो कर सकता है कि second try again to pick up the same set of paper clips with this अब हमें ट्राइक करना है ठीक है यह जो हमने 25 time strike किया था नेल को विद इस नेल के साथ observe what happens and again record your findings अब आपको observe करना है कि क्या होता है और आपको अपनी recordings बताने तो इस case में क्या होगा कि देखा 25 time हम उसको strike कर रहे है नेल के ओपर ठीक है नेल को बार magnet और नेल को तो इस case में क्या होगा कि कुछ होगा magnetism की प्रोपर्टी करेगा शो नेक्स्ट रोडिस वैरी नेल ओन टूआ हार्ड सर्फेस अब जो यह नेल थी उसको हार्ड सर्फेस पर हमने फैंक दिया अर लार्ज नंबर ओफ 50 टाइम 50 टाइम पे तब हमें ट्राइ करना रहा है वन मोर ताइम टू पिकप दा पेपर क्लिप अगें विद इस वैरी नेल दुबारा से करेंगे हम इसे ट्राइ अब्जर वाट हैपन्स एंड रिकोर्ड यूर फाइंडिंग्स ट्राइटो रिजन आउट यूर ऑब्जरवेशन रिजल्ट इन थी केसी आपको रिज को कौन बार मैगनेल तो उसमें कुछ न कुछ मैगनेटिजम की प्रोपर्टी आ जाएगी तो वो शो करेगा उसको तो वो पिकप करेगा पेपर क्लिपS को एंड थर केस्ट में क्या होगा तू पिकप दा पेपर क्लिप अगें विद इस वैरी नेल जब हमने अब उस नेल क को ही जब हमने हार्ड सर्फेस पे थ्रो कर दिया 50 टाइम तो उस टाइम क्या है कुछ ना कुछ डिफ्रेंस जरूर रहेगा नेक्स्ट है फाइंडिंग डिरेक्शन दिरेक्टिव प्रोपर्टी ओफ दा बार मैगनेट हैस प्रूपर्टी पर बेस है वो क्या है मैगनेटिक कमपास जो आपको डाइग्राम में दिखाई दे रहा है यहां पर मैगनेटिक कमपास दा कमपास कंजीस्ट ओफ आ मैगनेटिक नीडल पाइवोटेड एट इट सेंटर एंड प्री तो रोटेट होरिजॉन्टल प्लेन कमपास है जो वो क्या कंजीस्ट करता है क्या होता है करणल बॉक्स हैविंगा ग्लास क catastrophmind इस नीडल को हमने फिट किया है एक ह्होरिजॉन्टल बॉक्स लिया है जिसका क्या है ग्लास कवर एंटिक ए ग्लास कवर गास का बनाओगा कवर दकमपास ओल्सosphere मार्क ऑवन और जो कमपास है ठीक है उस पे क्या है एक डायल बना हुआ है जिसमें डायरेक्शन को मैंशन किया गया है इन ओडर तो लोकेट दर डायरेक्शन एटा प्लेस दकमपास इस प्लेस्ट ओवे फ्रोम एनी अधर मैगनेट अब इन्होंने क्या कहा है कि अगर हमें किसी भी जगा की डायरेक्शन को लोकेट करना है तो हमें कमपास को क्या है दूर रखना पड़ता है दूसरे मैगनेट से या किसी भी आईरन पीस से नहीं तो needle क्या होती है ये move करने लगते है deflection होनी शुरू हो जाती है इसलिए जब भी हम इसका use करने हो तो इसके आसपास iron piece है magnet से दूर रखा जाता है और रहनी current carrying wires the compass needle will then point along the north-south direction at that place और जो compass needle है क्या point करेगा है वो north-south direction की तरफ वो point करेगा next do you know the first compass was invented by the Chinese in the 12th century जो पहली compass थी उसको invent किया गया था Chinese की थूँ Chinese नहीं किया था इसको invent in the 12th century बारविश्ताबदी में before that Chinese sailors used magnetite needles for navigation on ships तो इससे पहले जो Chinese sailor थे sailor यानि जो नाविक थे वो इस needle का use किसले करते थे navigation on ships तो वो navigation में use करते थे जो भी नाविक हुआ करते थे sailor ठीका उस needle का navigation मतलब no का वगारा में directions वगारा find out करने में the travelers used to find directions by freely suspending or natural magnet अब वो जो traveler से जो यातरी थे उसका use करते थे direction को डूणने में by freely suspending or natural magnet उस natural magnet को freely suspend करने के लिए with a thread egg दागे के साथ उसको suspend कर कर रखते थे next is activity 7 अब हमारे पास है to make a simple compass हम simple compass को कैसे बना सकते हैं we require a bowl of water a magnetic needle and a plastic lid हमें किसीच की जरूरत है एक हमें बाउल लेना है जिसमें water होगा एक magnetic needle लेंगे और एक plastic की lid लेंगे धकन लेंगे प्लास्टिक का कुछ put the lid in the water and let it come to rest अब हमने क्या करना है कि जो lid है उसको ठीक है यह जो धकन या lid लेंगे उसको हमने पानी में रख देना है ठीक है जब तक भी वो rest पर आ जाए now gently place a magnetic needle on the lid अब हमने नीडल को उस lid के उपर रख देना है what do you observe आप क्या observe करते है the lid now comes to rest with the magnetic needle along the north-south direction तो हम क्या देखते हैं कि जो वो lid है ठीक है देखो पानी के उपर रख आ तो वो शायदी तर उधर move भी करे जब वो rest में आ जाएगी तो हम क्या देखते हैं कि जो वो lid है वो rest पर आ जाती है और किस direction के साथ north-south direction के साथ if we rotate the lid और अगर हम lid को क्या करते हैं rotate करते हैं तो क्या होगा the needle again comes to rest along the north-south direction तब भी वो जो lid है वो कहां पर आएगी north-south direction की तरफ आएगी rest पर you can paint the lid with any color and mark the ends of the needle to get the correct indication of all the directions अभी नो नहीं क्या कह कि जो हमने lid लिए उसको हम paint कर सकते हैं ठीक है किसी भी color से और उसकी end पर needle है जो उस पर कुछ भी mark कर देंगे ताकि जो हमें correct indication मिल जाए उसकी directions का पता चल जाए next topic is additional interesting facts about magnets कुछ interesting facts है magnet को लेकर first one is magnets tend to loss their magnetic properties when heated or miss handled dropped hammer कि जो magnets है वो अपनी magnetic property को loss कर देता है ठीक है यानि कि magnet की property कम होने लगती है जब हम उसको heat कर दे या उसको drop कर दे फैंक दे अगर कहीं से ठीक है या उसको हम hammered कर देते हैं ठीक है अगर hammered कर देते हैं तो क्या हो जाएगा कि उसकी property loss हो जाएगी if magnets are not stored properly अगर magnet को हम properly मतलब अच्छे से ना रखें तो उसकी जो strength होती है वो decrease होने लगजेगी time के साथ hence there are special way to store different types of magnets इसलिए क्या कि हमारे पास कुछ special तरीके है जिसकी help से हम क्या कर सकते है magnets को जो भी अलग अलग टाइप है magnets के उनका हम store कर सकते है for example bar magnets are kept in pair bar magnets को pair में रखते हैं और उनके unlike poles के साथ same side की और उन्हें separate किया जाता है wooden piece से जैसे दो bar magnets हमने रखे हैं हमने कैसे रखा unlike poles और same side में रखा उनके बीच में क्या क्या है wooden piece को रखा हुआ है at the ends two pieces of soft iron are placed और उसके एक end में दो piece है जो iron के उन्हें रखा गया है we call these pieces as magnetic keepers और ये जो piece है इसे हम magnetic keepers कहेंगे जिनके पर हम magnet को रख रहे हैं next है magnets magnets are capable of erasing the stored memory information from tapes कि जो magnet है ये क्या कर सकता है कि जो भी कही हमारी memory information होती है जासे tape वगरा में हम रखते हैं तो उसको ये क्या कर देती है magnet erase कर देती है उसको जो भी हम बोल सकते हैं जो हमारा data यो कुछ भी information है उसको क्या कर देगा remove कर सकता है hence they should not be placed near a computer इसलिए से computer के पास या cell phone और a DVD DVD और a floppy disk और an audio cassette इनके पास इन्हें नहीं रखना चाहिए अगर हम ऐसा इन्हें रख देतो हमारी क्या है हमारा जो information या कोई भी data है वो क्या हो सकता है remove हो सकता है तो ये था हमारा lesson 13 magnets complete हो चुका chapter I hope आपको ये वीडियो पसंद आए हम मिलते हैं ओके अपनी next वीडियो में मिलेंगे तो आप इन वीडियो को जरूर देखिए Thank you